एवरीवन हाय कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों? मेरा नाम है उर्वशी जोशी और ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों, आज के वीडियो का टॉपिक है बैलेंसिंग जर्नी। हम जिस यात्रा में हैं, ये बैलेंसिंग की जर्नी है। सो, वैसे तो ये बात हम सभी को मालूम है कि ये जर्नी जो है बैलेंसिंग की है, हमें बैलेंस होना है वापस। पहले हम मटेरियल लाइफ से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड थे, स्पिरिचुअल जर्नी के बाद हम स्पिरिचुअलिटी को अंडरस्टैंड करने लगे, अपनी सोल स्पिरिट से कनेक्ट होने लग गए। बट गलती कहाँ पे हो रही है उसको लेके बात करूँगी। और अभी रिसेंटली कुछ लोगों से मेरा मतलब कुछ लोगों से मेरे सेशंस हुए और उन लोगों को जो मैंने ऑब्ज़र्व किया कि उनसे क्या मिस्टेक हो रही है और क्या चीज़ है जो उन्हें बीमार बना दिया है, किस वजह से वो बहुत ज़्यादा बीमार हो गए हैं, कहीं ऐसी कोई गलती आप लोगों से तो नहीं हो रही है, तो उसको दिमाग में रखते हुए मैं ये वीडियो बना रही हूँ आप लोगों के साथ और शेयर कर रही हूँ। तो अभी रिसेंटली मैं किसी से कनेक्ट हुई थी कुछ दिनों पहले और वो मुझे ये बता रही थी कि उन्होंने वो मुझे ये बता रही थी कि she was very successful, अपनी मटेरियल लाइफ में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है, बाहर कंट्री में रहती हैं। उसके बाद उनकी स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट हुई और उसके बाद उनको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था कई चीज़ों में, तो वो कई लोगों से सेशंस लेती थी, कई प्रकार के कोर्सेज करती थी और रात दिन बस इसी चीज़ें में पड़ी रहती थी। उन्हें लगता था कि भगवान का दिया वो मटेरियल लाइफ का सब कुछ है उनके पास। तो स्पिरिचुअलिटी मतलब स्पिरिचुअल अवेकनिंग जब उनकी हुई तो वो इतना ज़्यादा इस चीज़ में चली गई कि अभी रिसेंटली उनको मतलब मेंटल इम्बैलेंस काइंड ऑफ होने लग गया। तो वो भी डॉक्टर के पास गई तो डॉक्टर ने उनको उन्होंने मुझे बताया कि डॉक्टर ने पहले उनसे कहा कि उन्हें बॉर्डर लाइन पर्सनालिटी डिसऑर्डर है और उनकी वो बोल रही थी कि वो अब जॉब में भी ढंग से काम नहीं कर पा रही हैं, जॉब में भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं। देन कल उन्होंने मुझे फ़ोन करके बोला कि डॉक्टर अभी मुझे नई बीमारी बता रहा है और बोल रहा है कि तुम्हें स्किज़ोफ्रेनिया काइंड ऑफ कुछ हो रखा है। सो वो ये कहने लगी कि ये क्या हो रहा है, मतलब मैं तो स्पिरिचुअलिटी में एक्सप्लोर कर रही थी बट ये सब क्या हो गया, ये सब क्या मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हो गए या ये कैसी अजीब अजीब बीमारियाँ डॉक्टर्स बता रहे हैं। तो ये फिर मैंने उनको यही बोला कि आपने पहले मटेरियल लाइफ में एक तरीके से अति मचाई, फिर आप वहाँ से थक गए और आपको लगा कि अब क्या है एक्सप्लोर करने के लिए, देन स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई और स्पिरिचुअल अवेकनिंग में भी एक्चुअल में हमें अपनी मटेरियल जो स्पिरिचुअल लाइफ है उसको बैलेंस करना है, ओके, ना कि हमें बहुत ज़्यादा ही उस चीज़ में चले जाना है। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हो रहा है, बहुत सारे लोग बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि स्पिरिचुअल जर्नी या ट्विन फ्लेम जर्नी में हमारी जीवन जो है नरक तुल्य हो चुका है। कई लोग बोल रहे हैं, क्यों? क्योंकि रात दिन रात दिन रात दिन बस इसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं, रियलिटी से बिल्कुल डिस्कनेक्ट हो गए हैं कुछ लोग। अरे ये जर्नी रियलिटी से डिस्कनेक्ट होने की नहीं है, बल्कि रियलिटी और कॉन्शियसनेस के बीच में बैलेंस बनाने की है। मतलब थ्री डी और हमारी जो ये स्पिरिचुअल लाइफ है उसके बीच में बैलेंस बनाने की है। ये जर्नी बैलेंसिंग की है। स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई, अपनी स्पिरिट सोल से कनेक्ट हुए, इसका मतलब ये नहीं है कि अब बिल्कुल स्पिरिचुअल बिल्कुल डूब ही जाना है, 24 घंटे में से 23 घंटे जो है इन्हीं सब चीज़ों में पड़े रहना है। नहीं, दोनों ज़िंदगी के बीच में बैलेंस बनाना है और अति कहीं पे भी नहीं मचानी है। अगर आपने अति मचा दी तो फिर कुछ ना कुछ इश्यूज़ हो जाएगा, जैसे अभी इनके साथ मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हो रहे हैं। और ये जो महिला या लेडी जो मेरे पास आई जिनको इस वक्त मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हो रहे हैं बहुत ज़्यादा because of this journey, spiritual journey, क्या कर रही थी, क्या गलती हो रही थी इनसे? इनसे गलती ये हो रही थी कि मटीरियल लाइफ में इन्होंने ह्यूज सक्सेस की, काफ़ी कुछ इनके पास था, फिर इनको खाली फील होने लगा और उसी दौरान इनकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग स्टार्ट हुई। अब स्पिरिचुअल अवेकनिंग जब स्टार्ट हुई तो इनको कई चीज़ों में इंटरेस्ट आया और ये अपना 24 घंटे में से कई कई घंटे जो है सिर्फ इसी चीज़ के ऊपर इन्होंने लगा दिया, न जाने कितने कोर्सेज कर डाले, न जाने क्या क्या कर दिया उन्होंने। पर एंड में क्या हुआ, दिमाग में वो चीज़ें इतनी ज़्यादा भर गई और ये रियलिटी से डिस्कनेक्ट हो गई और कहीं ना कहीं इस टाइप की चीज़ों में इतना ज़्यादा चली गई कि अब मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हो रहे हैं। सो इतना नहीं घुसना है किसी चीज़ में, बल्कि स्पिरिचुअलिटी में क्या, दुनिया में किसी भी चीज़ में बहुत ज़्यादा नहीं चले जाना है, ठीक है। वो आपकी खुद की मेंटल हेल्थ के लिए ठीक नहीं है। बैलेंस करना है। अभी ये जर्नी जो है हमें बैलेंस करना सिखाती है। अल्टीमेट गोल क्या, अल्टीमेट गोल जो है वो इनर बैलेंस है। इनर बैलेंस कैसे होगा? जब आपके अंदर की मैस्कुलाइन और फेमिनाइन एनर्जी का सामंजस्य बैठेगा, यानी कि आपके अंदर के पुरुष और स्त्री, यानी कि पुरुष और प्रकृति का जब बैलेंस बैठेगा आपके अंदर, तब आप एक बहुत ही पीसफुल जीवन को जी पाओगे। तो ये जर्नी जो है एक ही तरफ बहुत ज़्यादा झुक जाने या एक ही तरफ बहुत ज़्यादा सोचते रहने की जर्नी नहीं है। ये जर्नी बल्कि दोनों, मतलब आपके मटीरियल थ्री डी लाइफ और आपकी स्पिरिचुअल लाइफ दोनों में बैलेंस बिठाने की है। तो अगर ऐसी गलती किसी से हो रही है कि वो काफ़ी काफ़ी घंटे इन सब चीज़ों में लगे रहते हैं, रियलिटी थ्री डी से बिल्कुल डिस्कनेक्ट हो रहे हैं, तो आगे चल के आपका भी कहीं ऐसा ही हाल ना हो जाए जैसे इनका हो गया है। तो ये मैं मतलब सचेत कर रही हूँ पहले से कि अपनी थ्री डी लाइफ से भी कनेक्ट रहो और अपने जो स्पिरिचुअल जर्नी में आपको जो मौका मिल रहा है अपने इनर इश्यूज़ के ऊपर काम करने का, उस पर भी काम करो, ठीक है। बट बहुत ज़्यादा खो नहीं जाना है, बल्कि सामंजस्य बिठाना है दोनों एनर्जीज़ में, तभी आप सक्सेसफुल हो पाओगे, तभी आप बैलेंस बिठा पाओगे अपने अंदर। तो बस दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आप लोगों को समझ आया हो। Thank you so much, bye bye, take care.